तो हेलो स्टूडेंट, स्वागत करता हूं आज के सात बजे वाले क्लासेस में। आप सभी को पता है कि Class 12th Geology का सिलेबस मैंने आपको प्रोवाइड करवा दिया है, जिसमें सबसे पहला चैप्टर हमारा सेल्की से स्टार्ट होता है, जिसे हम लोग इंग्लिश में पेट्रोलॉजी कहते हैं। लेकिन इस वीडियो में हम लोग उस लेवल से पढ़ाई करेंगे कि जो लोग जियोलॉजी कुछ नहीं पढ़े हैं, क्लास इलेवेंथ में भी ऐसे एग्जाम दे दिए हैं, थोड़ा मोड़ा क्वेश्चन आंसर मेरे वाला वीडियो का देख कर एग्जाम दिए हुए हैं, मान लीजिए उनका भी तो एक तरीके से देखेंगे कि लेवल जीरो ही है, तो उन सभी के लेवल के हिसाब से हम एकदम स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे। आज का जो मेरा लेक्चर है ये मेरा फर्स्ट लेक्चर होगा जो कि Class 12th Geology के लिए होगा, और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि जियोलॉजी क्या होता है, जियोलॉजी का स्कोप क्या है, जियोलॉजी का मतलब सब्जेक्ट मैटर क्या है, और जियोलॉजी के अंतर्गत हमें Class 12th में क्या क्या पढ़ना है। हालांकि हम लोग सिलेबस में बात कर चुके हैं, लेकिन फिर से एक बार हम लोग इसके जो छोटे मोटे एकदम छोटे मोटे जो अंग हैं, पार्ट्स हैं, जो हमें Class 12th के जियोलॉजी में जो काम करेंगे, उन सारी चीज़ों को हम लोग जानते हैं। तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि class twelve class 12th Geology का हम लोग ऑल चैप्टर्स का तैयारी करेंगे। और मैं आपको एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, जैक बोर्ड ना कोई भी बोर्ड इसका सिलेबस जारी नहीं करता, याद रखना, कोई भी बोर्ड सिलेबस जारी नहीं करता। तो आपको ये देखना है कि एक चीज़ से जो मैं पढ़ा रहा हूँ, यहाँ पर तो नोट्स आपको नहीं मिलेगा, जो मैं पढ़ाऊँगा, जो मैं समझाऊंगा, आपको ये प्रयास करना है कि आपको क्लास में ही समझ कर जाना है। एक और चीज़ होता है स्टूडेंट्स में जो सोचते हैं कि भाई वीडियो तो पोस्ट हो चुका है ना, कोई बात नहीं, देख लेंगे आगे। एक और चीज़ स्टूडेंट्स ये भी बोलते हैं कि चलो ना वीडियो अभी लेक्चर वीडियो ना आ रहा है, जब क्वेश्चन आंसर आएगा तो क्वेश्चन आंसर देखकर कर लेंगे। मैं आपको फिर से बता दूं, Class 12th का जियोलॉजी इतना भी आसान नहीं है कि आप क्वेश्चन आंसर देख लोगे याद हो जाएगा। देखिए, तो सबसे पहले जो है हम लोग जियोलॉजी क्लास स्टार्ट करते हैं। आज मेरा लेक्चर नंबर वन होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ जियोलॉजी क्या होता है। तो जियोलॉजी एक विषय नहीं है, पहला पॉइंट, जियोलॉजी एक विषय नहीं है। आपने जियोग्राफी के नाम सुना होगा, जियोग्राफी का मतलब भूगोल होता है, और जियोग्राफी का चार पार्ट्स होते हैं। सबसे पहले वाले को हम लोग एस्ट्रोनॉमी कहते हैं, सेकंड वाले को हम लोग जियोलॉजी कहते हैं, और थर्ड वाले को हम लोग इंडियन जियोग्राफी कह देते हैं। इसके बाद वर्ल्ड जियो कह देते हैं, यानी कि जियोग्राफी कह देते हैं। समझ आ गया? तो ये जियोलॉजी जो है ना, क्या है, जियोग्राफी का एक पार्ट होता है। क्या होता है? जियोलॉजी जो है जियोग्राफी का एक पार्ट होता है। अब आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि जियो का मतलब होता है पृथ्वी और लॉजी का मतलब होता है साइंस। जैसे बायो मतलब होता है सजीव और लॉजी का मतलब होता है साइंस, बराबर में क्या हो जाता है? बायोलॉजी, यानी कि सजीव विज्ञान। क्या होता है? सजीव विज्ञान। सेम वैसे ही जियो मतलब होता है पृथ्वी, इस जियो का मतलब क्या है? पृथ्वी, और लॉजी का मतलब होता है अध्ययन। क्या होता है? अध्ययन, यानी कि उसका साइंस, उसका लॉजी, लॉजिक, ये सारा चीज़। तो पृथ्वी के अध्ययन को हम लोग जियोलॉजी बोलते हैं। कोई दिक्कत है? कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? क्लास देखते चलो, एकदम याद याद हो जाएगा।
Study of the earth is called geology. समझ आ गया? Geology is the branch of geography. हाँ, जियो, जियोलॉजी जो है ना वो एक ब्रांच है, यानी कि एक शाखा है किसका? जियोग्राफी का। जियोग्राफी का एक ब्रांच है क्या चीज़ आपका? जियोलॉजी। लेकिन भाई एक बात बताइए, मान लीजिए कि किसी लड़का का रिश्ता आया, हम्म, तो क्या केवल लड़का से मतलब रखता है? जो पूर्वज होते हैं क्या करते हैं, पड़ोसियों को देखो ना, उसका खानदान कौन सा है, कौन से खानदान से आया है, जमीन जायदाद है कि नहीं। मतलब एक घर में रिश्ता आया, उसके खानदानों के बारे में जानता है। कोई उससे पूछेगा लड़कवा के चाल चलन कैसन था, वो बताएगा हाँ ठीक था या खराब था। ये भी ये आदमी बोलेगा कि नहीं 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 बढ़िया नहीं है, मत से रिश्ता करना, ये बोलेगा हाँ बढ़िया था। मतलब क्या है कि पृथ्वी हमारा सौरमंडल के अंतर्गत आती है, तो पृथ्वी के बारे में पढ़बे करेंगे, उसके अलावे अन्य सभी ग्रहों के बारे में भी पढ़ेंगे, ब्रह्मांड की उत्पत्ति भी कैसे हुआ था, ये सब पढ़ना है। लेकिन ये सब क्लास इलेवेंथ में पढ़ना था, ट्वेल्थ में कुछ नहीं पढ़ना है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि क्लास इलेवेंथ में आपका एक क्वेश्चन आया हुआ था, सबसे ज़्यादा उपग्रह कहाँ है, सबसे ज़्यादा उपग्रह कहाँ है, तो ऑप्शन में था शनि था, पृथ्वी था, मंगल था, शुक्र था, ऐसा कुछ करके था। तो कौन मतलब कौन से ग्रह पे सबसे ज़्यादा हो जाएगा? इजी था, शनि ग्रह हो जाएगा, सैटर्न जिसे इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं। तो प्रश्न यहाँ पे ये आ सकता है कि भाई देखिए कि जियोलॉजी के अंतर्गत हमें तो पृथ्वी पढ़ना था, तो शनि पर से सवाल क्यों दिया? मैंने क्या बोला कि यदि एक घर में हम लोग रिश्ता देखने जाते हैं या आता है तो आस पड़ोस में भी पूछा जाता है, हालांकि अब ये ज़माना नहीं है, शॉर्टकट तरीका हो चुका है। तो ये जो है आपको सिस्टम समझना पड़ेगा कि हम बोलने का प्रयास क्या कर रहे हैं, जो चीज़ हम बताने का प्रयास कर रहे हैं उन सारी चीज़ों को समझना पड़ेगा। इसमें देखिए आपको एक इंट्रोडक्शन देखना है कि जियोलॉजी के अंतर्गत हम लोग पृथ्वी का अध्ययन करते हैं। पृथ्वी का अध्ययन ही नहीं, उसके इतिहास हम लोग जानते हैं। क्या जानते हैं? पृथ्वी के जितना हिस्ट्री है ना, हिस्ट्री को हम लोग जानने का प्रयास करेंगे। और क्लास ट्वेल्थ में मुख्य रूप से हमें पैलियोन्टोलॉजी एक टॉपिक है, जीवाश्म विज्ञान और सेल विज्ञान, हमें यही पढ़ना है इसमें कि भाई कौन सा सेल इस दुनिया में आया, कैसे कैसे धरती का निर्माण हुआ, कौन से जीवाश्म, कौन सा जीव आया, कौन से जीव का अवशेष हमें मिला, ये सारी चीज़ों के बारे में हमें जो है इसमें पढ़ना है। तो आई होप दैट इतना समझ में आ गया होगा। पहले विषय को समझाना सबसे बेहतर है कि जब तक आपको विषय समझ नहीं आएगा ना, तब तक आप जो है सिलेबस को पूरा नहीं कर पाइएगा। समझ आ गया? तो क्या करना है, कल के लेक्चर वीडियो में हम लोग जो लाएंगे पेट्रोलॉजी को लाएंगे, जिसमें सेल विज्ञान के बारे में संपूर्ण स्टडी एकदम करना शुरू करेंगे कल से। आज का ये क्लास बहुत ही छोटा सा है, कल से हम लोग रेगुलर बढ़िया से पढ़ाई करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हुए हम लोग को यही जानना है कि आप लोगों को मैंने बताया था कि भाई यदि हम पृथ्वी के बारे में पढ़ रहे हैं तो पृथ्वी के हमें थोड़ा सा स्तरों के बारे में जानना पड़ेगा।
आप सभी को मैंने बताया था कि पृथ्वी का आकार कैसा था, तो पृथ्वी का आकार ऑप्शन भी आ गया था, सवाल भी आया हुआ था क्लास इलेवेंथ में, कैसा था, गोल था, चपटा था, कैसा था, जियोडियल था, तो कैसा है। तो मैंने आपको बताया था पृथ्वी के आकार के नाम पे कि भाई बताइए पृथ्वी का आकार हम यदि धरती पे रह के चेक कर रहे हैं, यानी कि हम इसी धरती पे रह के पृथ्वी के आकार के बारे में बात करेंगे तो वो हो जाएगा जियोड। क्या होता है, जियोडियल होता है। इसका हिंदी होता है अनियमित। क्या होता है, अनियमित होता है। अनियमित तरीके से क्या होता है, इसका ये साइज होता है। इसका हम लोग कहीं नहीं देख सकते, उबड़ खाबड़ सभी जगह पे मिलेगा, कहीं घाटी कहीं ढलान, ये सब कुछ देखने को मिल जाता है। अगला आकार की बात करें, यदि हम इसको अंतरिक्ष से देखने का प्रयास करें, जैसे चंद्रमा पर से देखें, का मतलब कोई भी जगह पर से, कोई दूर जाकर, आपको पता होगा कि यदि कोई चौकोर चीज़ है, चौकोर चीज़ है, इसको भी हम क्या करेंगे ना कि बहुत दूर से इसको देखेंगे तो नहीं दिखाई देगा, और इसको आपस में घुमा दो। आप सभी को पता है पृथ्वी घूमती है, पृथ्वी घूमती है ना, तो भाई जियोडियल आकृति भी रहेगी तो टेन टाल, मान लीजिए कि इसी को हम घुमाने लेंगे तो क्या ये छोर दिखेगा, ये ये वाला छोर दिखेगा, नहीं दिखेगा। मान लो कि यहाँ पे देखो मेरा डायरी है, ठीक है, ये वाला डायरी मान लो कि चौकोर आपको दिख रहा है ना, यहाँ पे इस वाले चौकोर दिख रहा है, यहाँ पर यदि हम बीच में इसे पकड़ कर इसे हम स्पीड में लगेंगे घुमाने, स्पीड में इस टाइप से स्पीड में लगेंगे घुमाने लगेंगे घुमाने, तो क्या ये कोर दिखेगा, नहीं दिखेगा, तो कैसा दिखेगा, गोला। तो इसीलिए हम लोग सौरमंडल से जब धरती को देखते हैं, पृथ्वी को, तब हमें ये गोला दिखाई देता है, अन्यथा ये इसका आकार अनियमित है, जियोडियल होता है। समझ आ गया। ऐसे जैसे चंद्रमा के बारे में बताया जाता है, चंद्रमा का भी आकृति क्या गोला है? नो, चंद्रमा का आकृति पहाड़ है भैया, वो पहाड़ है सीधा, ठीक है ना, ऊपर में पहाड़ है जो कि उसका एक अलग ग्रेविटी बना लेता है, इसीलिए चंद्रमा भी तो चक्कर लगाता है ना पृथ्वी का, तो लगाता है, इसीलिए चंद्रमा हमको यहाँ से गोला दिखता है। तो भाई जो चीज़ घूमता है वो एक्चुअल में गोला ही दिखता है। समझ आ गया। तो आई होप that पृथ्वी के आकार समझ में आ गया होगा। आप सभी को मैंने बताया था कि पृथ्वी का कितना परत, तीन परत, सभी को पता होगा। आज के लेक्चर में सभी को आसान लग रहा होगा कि सर क्या एक ही चीज़ पढ़ा रहे हैं, क्लास इलेवेंथ में पढ़ाए थे। भाई एक ही चीज़ नहीं है, कल से समझ में आएगा कि क्या एक ही चीज़ होता है। अभी इसमें जो नया नया जो टॉपिक, इसीलिए इस चैप्टर का ही नाम मैंने रखा है भौतिक भूविज्ञान, कि जो क्लास इलेवेंथ में जो हम लोगों ने पढ़ा था उसी विज्ञान के बारे में, उसी जियोलॉजी के बारे में हमें थोड़ा सा इसमें रिवाइज करना है। और जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होंगे जो क्लास ट्वेल्थ में आने वाले होंगे, मतलब सिलेबस में जैसे पेट्रोलॉजी स्टार्ट होता है, तो वहाँ से हम लोग इसे बढ़िया से समझ पाएंगे। तो ये थोड़ा सा क्लास इलेवेंथ का मैंने स्मॉल पार्ट लिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे ऊपर वाले को हम लोग सियाल बोलते हैं, पता है ना। सियाल को हम लोग हिंदी में परपट्टी कहते हैं, सॉरी क्या बोलते हैं, परपट्टी कहते हैं। और इसका इंग्लिश में नाम है क्रस्ट। क्या नाम है इसका, क्रस्ट। क्रस्ट मतलब क्या होता है, परपट्टी। एकदम रट के रखो। इसके बाद, इसके बाद आता है सीमा। इसके बाद क्या आता है, सीमा। इसका नाम क्या है, सीमा। और सीमा को हम लोग इंग्लिश में मेंटल कहते हैं, मेंटल, वही पागल जैसे मेंटल होता है ना, M E N T L E, mental, ठीक है। मेंटल का हिंदी होता है प्रवार। आपको मैं बता दूं, दो सालों का एक्सपीरियंस हो चुका है जिसमें मैं तैयारी करवाया, क्लास इलेवेंथ का भी ट्वेल्थ का भी, ठीक है। और बेहतर से बेहतर स्टूडेंट जो है मतलब कि प्रदर्शन करके आते हैं, परफॉर्मेंस उनका बहुत बेस्ट रहता है। तो आपका यही फर्ज है कि जितनी मैं बातों को बता रहा हूँ उन बातों पे गौर कीजिए। सबसे पहला पॉइंट जो कि मैं लाइव आकर भी आपको बताया था, डाटा था, आपको एक्टिव रहना पड़ेगा। आज के काम को कल पे मत टालो।
समझ आ गया? कल के काम को परसों पे टाल दो, लेकिन आज के काम कल पे मत टालो। लॉजिक समझना क्या मैं बोलने का प्रयास कर रहा हूँ। ऐसा क्यों? क्योंकि आज का काम कल पे टालना ही नहीं है आपको, और कल कभी आता ही नहीं है, तो परसों पे क्या घंटा टालो। समझ आ गया? तो ये एक लॉजिक है, कभी काम को टालना नहीं चाहिए। जब भी काम करने का मन करे फटाक से कर दो, भाई शरीर है, जवान इंसान, क्या डरना। समझ आ गया? इसके बाद हमारे पास आता है नीफे, एन आई एफ ई। क्या होता है? नीफे सबसे नीचे, इसको हम लोग कहते हैं इंग्लिश में कोर। क्या कहते हैं? कोर, और हिंदी में इसे क्रोड कहा जाता है। अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूं कि पृथ्वी की ऊपरी परपट्टी है, ये सबसे कठोर होता है। ये कैसा होता है? कठोर होता है, मतलब नॉर्मल हम लोग बोल सकते हैं कठोर, क्योंकि इसी परपट्टी पे हमारा सारा चीज़ पाया जाता है। इसको बोलेंगे, इसमें थोड़ा सा ना प्लाज्मिक स्टेट होता है, ये कठोर के साथ साथ प्लाज्मिक स्टेट है। इसमें कठोर हार्डनेस तो है, हार्डनेस तो है, बट इसके साथ साथ इसमें क्या है, प्लाज्मिक स्टेट भी पाया जाता है। जैसे कि मैग्मा, मैग्मा है ना, सभी सीमा के ऊपरी परत पे इस पे क्या होते हैं, पाए जाते हैं, इसलिए हम लोग इसे प्लाज्मिक स्टेट थोड़ा सा बोल सकते हैं। और आपको पता होगा कि भाई पदार्थ का कितना स्टेट होता है, तीन। यस, साइंस मानता है तीन, लेकिन एक और साइंस आता है उसको बोलते हैं जियोलॉजी, और वह ये बना देता है कोई भी मैटर का चार स्टेट। कितना? Four state. First is solid, second is क्या चीज़, liquid, and next is third is क्या हो जाएगा आपका गैसीय स्टेट, एंड इसके बाद जो है आता है फोर्थ नंबर पे प्लाज्मिक स्टेट, जो कि लिक्विड का ही एक रूप होता है। तो प्लाज्मिक स्टेट में होता है सीमा, समझ आ गया। नीफे एकदम बहुत ज़्यादा कठोर है, तो इसको हम लोग अत्यंत कठोर बोलते हैं। समझ में आ गया। अब मैं यदि आपको बोलूं कि यदि भाई आप पदार्थ को बना रहे हो तो क्या करना होता है कि पहले हम लोग अवस्था पढ़ते हैं, सॉलिड सॉलिड पहले आता है, ठोस अवस्था, उसके बाद लिक्विड आता है, उसके बाद गैसीय जाता है आता है। लेकिन आपको मैं बोलूं कि भाई यहाँ पे आपको ये वाला सीक्वेंस नहीं रखना है। जैसे कि आप लिखते हैं यहाँ पे ठोस, इसके बाद लिखते हो द्रव, इसके बाद लिखते हो गैस। लेकिन मैं आपको बोलूं कि यहाँ पे जस्ट ब्रह्मांड में उल्टा हुआ है, जस्ट ऑपोजिट हुआ है, ये वाला नियम यहाँ पे काम नहीं करता, सॉलिड लिक्विड गैस वाला नियम यहाँ पे काम नहीं करता। हाँ, केमिस्ट्री फिजिक्स सब काम करता है, लेकिन यदि आपसे पूछे कि सबसे पहले इस दुनिया में क्या आया, कौन सा आ, आ, स्टेट आया होगा, आ, मतलब मैटर का, कौन सा मैटर का स्टेट सबसे पहले आया, ठोस आया मतलब सॉलिड आया, लिक्विड आया, गैस आया, क्या आया? तो सबसे पहले जो लोग बोलते हैं ना, जो जियोलॉजी नहीं लिए हैं, वे बोलेंगे ना कि भाई साहब ठोस आया, सॉलिड स्टेट पहले आया, सॉलिड से लिक्विड बन जाता है। फॉर एग्जांपल मैं मैं बता दूं कैसे लोग मानते हैं, बर्फ, बर्फ होता है ना, बर्फ, बर्फ सॉलिड है, बर्फ के बाद पानी बनेगा, पानी के बाद वाष्प बन जाएगा, गैस बन जाएगा, ठीक है। तो ऐसे भी लोग मिल जाएंगे आपको इस टाइप की गाइडेंस करने वाले। तो मैं आपको जितना बता रहा हूँ उतना समझिएगा। सबसे पहला स्टेट बर्फ भी नहीं है, सॉलिड नहीं है पहला स्टेट। याद रखिएगा, ये पृथ्वी का इतिहास कहता है, ये पूरे ब्रह्मांड का इतिहास कहता है कि सबसे पहला जो चीज आया वो हमारे पास ठोस स्टेट नहीं आया, यानी कि ठोस अवस्था नहीं आया, सॉलिड स्टेट नहीं आया। सबसे नंबर वन पे गैस अवस्था आया, नंबर टू पे द्रव अवस्था आया, नंबर थ्री पे ठोस अवस्था आया। समझ आ गया? तो ऐसे हुआ है पृथ्वी की उत्पत्ति, यानी कि सबसे पहला पॉइंट यही था, मैंने आपको बताया था। सबसे पहला यहाँ पे गैस हो गया, दूसरे नंबर पे द्रव हो गया, द्रव्य मैं नहीं बोल रहा, द्रव बोल रहा हूँ, ठीक है, ऐसे। और आज जो है अंततः हमारा पृथ्वी यहाँ पे कौन सा फॉर्म में है, कौन से फॉर्म में है? सॉलिड स्टेट में है। आज हमारा पृथ्वी का क्रस्ट देखो जिस पे हम लोग रहते हैं, सॉलिड स्टेट है कि नहीं है? क्या लिक्विड है? नो, क्या है? ये है। अभी बहुत सारी चीज़ें जो है आपको जानने को मिल जाएगी, जैसे कि भाई आपके मन में ये भी प्रश्न आएगा कि सर समुद्र कहाँ से आ गया, इतना पानी कहाँ से आ गया, ये चीज़ कहाँ से, भाई सब कुछ ये जितना स्थलाकृतियों का निर्माण था ना, आप लोगों को मैंने दिया था पा, पाँच अप्रैल, आप लोग का एग्जाम उन्नीस को था ना, उन्नीस अप्रैल को था, शायद बीस को किया था। तो बीस अप्रैल के बारे में मैंने संजीवन बूटी एक तैयार किया था, उसे आप लोगों ने देखा होगा तो आपको पता होगा कि स्थलाकृतियों का निर्माण कैसे कैसे होता है, और मैंने बहुत सारे क्लासेज उधर भी लाइव पढ़ाए थे, तो आपको पता होगा। लेकिन हम लोग इस वाले चैप्टर में उतना हमको नहीं पढ़ना है, लेकिन फिर भी आपको ये समझ जाना है। अब मैं इस पूरी क्लास में, इस पूरे विषय में, इस पूरे पेट्रोलॉजी के चैप्टर में, कल वाले क्लास में हम लोग सिद्ध करेंगे कि भाई पहले गैसीय स्टेट में थी, द्रव में कैसे आया, उसके बाद ठोस में कैसे आया। यहाँ पर एक चीज़ और मैंने एक चीज़ आपको पढ़ाया था, यदि आप जानते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि sir I know nebular theory, मतलब कि मैं नेबुलर थ्योरी को जानता हूं, ऐसे आपको लिखना है, ठीक है ना। तो एक चीज आपको मैं बताया था, नेबुला परिकल्पना, जो कि कांट एवं लाप्लेस ने दिया था, जो कि क्लास इलेवेंथ में पढ़ना था। इस परिकल्पना के अनुसार, ये परिकल्पना है, ध्यान देना, निहारिका जो का जो परिकल्पना दिया गया, नेबुला जिसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं, गैसों का बादल, गैसों के बादल को हम लोग निहारिका परिकल्पना, यानी कि निहारिका बोल रहे थे, जिसको इंग्लिश में नेबुला कहते हैं। तब हम लोग बोल सकते हैं कि नहीं कि सबसे पहले निहारिका ही आया। निहारिका परिकल्पना किसके लिए दिया गया था? तो पृथ्वी के लिए दिया गया था। ये कॉन्सेप्ट क्लियर है ना? चलिए अब मैं इन सभी को इरेज करना चाहता हूं, जैसे जैसे हमारा चैप्टर स्टार्ट होगा वैसे वैसे हम चीज़ों को पढ़ते चलेंगे। समझ आ गया? तो आई होप that थोड़ा सा स्टेप, थोड़ा सा एक स्मॉल कॉन्सेप्ट आपके माइंड में फिट हुआ होगा। अगला पॉइंट हमारे पास ये आता है मैग्मा। ये आपको क्या जानना है? थोड़ा सा मैग्मा जानना है। मैग्मा आप हिंदी में भी जान सकते हैं, है ना, मैग्मा। तो मैग्मा जो है ये क्या है? तो मैग्मा एक लिक्विड पदार्थ होता है, प्लाज्मिक, सॉरी ये क्या है? ये एक प्लाज्मा है। मैग्मा क्या है? ये एक प्लाज्मा है। सूर्य क्या है? सूर्य, सूर्य इतना गर्म है ना, कितना गर्म है? 6000 डिग्री सेल्सियस। तो क्या सूर्य कौन से स्टेट में आएगा? सूर्य भी प्लाज्मिक स्टेट में। कौन से? प्लाज्मिक। जियोलॉजी बताता है कि पदार्थ के तीन नहीं चार स्टेट होते हैं, फोर्थ इज प्लाज्मिक स्टेट, ठीक है। तो प्लाज्मा अवस्था में क्या आता है हमारे पास? मैग्मा। मैग्मा गर्म होता है, है ना, इसका कलर देखोगे लाल होगा, का लाल के साथ साथ पीला भी होता है, करेक्ट, पीला, पीता नहीं, ठीक है। मैग्मा को जब ठंडा कर दो, क्या कर दो, ठंडा, वातावरण में आएगा, ऑटोमेटिक वातावरण निर्मित होने लगता है, तो ठंडा होगा, तो ठंडा होगा तो लावा बन जाएगा। लावा जो है कठोर होता है, क्या होता है, कठोर। और ये तो प्लाज्मा था भाई, मैग्मा तो प्लाज्मा था, लावा कठोर होता है और इसका कलरवा देखिएगा काला होता है। तो इसी प्रकार से आप कोई भी लावा मैग्मा का फिगर देख लीजिएगा तो आपको काला और लाल दोनों मिक्स करके दिखता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं भाई ज्वालामुखी निकला हुआ है, आग है, धरती पे आग है, है कि नहीं। ऐसे ये कॉन्सेप्ट मैं क्लास इलेवेंथ में बहुत बार दिया हुआ हूँ, ये थ्योरी आपको याद रखना है, समझ आ गया। तो इसी से संबंधित हम लोग अभी सेल के बारे में जो है कल हम लोगों को पढ़ना है डिटेल में। उससे पहले हम लोग एक चीज़ और पढ़ लेते हैं कि जैसे पूछता है क्रिस्टलोग्राफी क्या है, यानी कि क्रिस्टल विज्ञान क्या है, तो सीधी सी प्रश्न है कि यदि हम आ, कि कोई भी खनिज की कोई भी चीज़ों की संरचना की बात बढ़िया से कर लेते हैं सीक्वेंस से, तो उसे हम लोग क्रिस्टल विज्ञान कह देते हैं, यानी कि क्रिस्टल क्रिस्टल से संबंधित अध्ययन को हम लोग क्रिस्टल विज्ञान कह देते हैं, जो कि क्लास ट्वेल्थ के आपको पहला चैप्टर केमिस्ट्री में पढ़ना है, जो कि मैं ऑफलाइन में पढ़ा दिया हूँ, ठीक है। जितने भी लोग हमारे ऑफलाइन लोकल लोग होंगे वे हमें कांटेक्ट करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन में एड्रेस ही दिया हुआ है पूरा, है ना। इसके बाद मैं बता दूं, जितने भी लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं वे हमारे Telegram चैनल पे प्लीज़ जाकर जुड़ जाएंगे, प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे, जाकर जुड़ जाओगे, ठीक है। इसके बाद व्हाट्सएप पे कनेक्टेड होना अत्यंत आवश्यक है, ताकि मैं लोगों को एकजुट कर सकूँ। आपको प्रतिदिन वीडियो मिले या ना मिले, लेकिन जब जब वीडियो आए तब तब आपको उस पर एक्टिव रहना है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट करके रखना, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ, मैं गर्व करता हूं क्लास पिछले वाले जो क्लास ट्वेल्थ के स्टूडेंट थे उन पे कि वे जब जब मैं लाइव आता था तब तब वे हमें जुड़ते थे। तो आप लोग थोड़ा सा एक्टिव हो जाइए, ये ज़रूरी है आप लोगों के लिए। इसके बाद फिर मज़ा आ जाएगा यार, साथ में पढ़ने के बाद मज़ा आ जाएगा। मतलब ये लाइव में यदि मैं लाइव आऊँ, ये तो मान लो कोई रिकॉर्डेड क्लास है, जब भी मैं लाइव आता हूँ तो लाइव आऊँगा तो देखूंगा आप सभी का कमेंट्स कि भाई ये पढ़ रहे हैं, इनका जवाब मैं यदि कोई सवाल भी पूछूँ देखूंगा ये जवाब आ रहा है, तो कितना मज़ा आएगा पढ़ने में, आप खुद ही अंदाज़ा लगाइए ना। तो ये सब चीज़ था। हमें इस भौतिक भूविज्ञान वाले सिलेबस में बहुत कुछ नहीं पढ़ना था, बस नॉर्मल नॉर्मल चीज़ों के बारे में जानना था कि भाई क्लास इलेवेंथ में जो चीज़ जीरो है वो सारी चीज़ों को हम लोग को यहाँ पे पढ़ना है। तो पृथ्वी की उत्पत्ति किस चीज़ से होती है भाई साहब? निहारिका से। निहारिका परिकल्पना किसने दिया? कांट एवं लाप्लेस। सूर्य का टेम्परेचर कितना है? 6000 डिग्री सेल्सियस। सूर्य कौन से स्टेट में है? Liquid, solid, gaseous and plasmic. तो प्लाज्मिक। समझ आ गया। मैग्मा क्या होता है? प्लाज्मा। लावा क्या होता है? हार्ड होता है, कठोर। लावा का कलर कैसा होता है? काला। मैग्मा कैसा होता है? लाल या पीला। समझ आ गया। इसी को तो मैंने पढ़ाया। पृथ्वी की सबसे ऊपरी परत का नाम क्या है? क्रस्ट यानी कि परपट्टी। निचली, उसके नीचे बीच वाले क्या कहते हैं? मेंटल यानी कि हिंदी में परवार कहते हैं। सबसे नीचे वाले को क्या बोलते हैं? कोर यानी कि क्रोड। सबसे ऊपर वाले में कौन कौन सा चीज पाया जाता है? एल्युमिनियम एवं सिलिकॉन, इसीलिए उसका नाम है सियाल। जो नाम मैंने बताया था ना, सियाल, सबसे ऊपर वाले का नाम क्या है? सियाल। इसमें सिलिकॉन और एल्युमिनियम पाया जाता है। समझ में आ गया, सिलिकॉन और एल्युमिनियम, ठीक है। नंबर टू को बोलते हैं सीमा, यानी कि इसमें क्या पाया जाएगा? सिलिकॉन और मैग्नीशियम पाया जाता है। एंड इसके बाद आता है नीफे, जिसमें निकल और फेरस पाया जाता है। क्या पाया जाता है? फेरस। समझ आ गया। तो ये सारी जो चीज़ें थी आज के इस वीडियो में हमें शॉर्टकट बताना था। हालांकि मैं आपको बता दूं, अभी इधर शादी का बहुत बड़ा सा माहौल चल रहा है, जिसकी वजह से आपको वीडियो मतलब प्रोवाइड हो या ना हो, लेकिन हमारा प्रयास रहेगा कि हम भाई प्रोवाइड करवाएं। हाँ, आप नाराज़ नहीं होंगे हमसे। और सबसे पहली चीज़ तो आप लोगों से हम ही नाराज़ हैं, क्योंकि आप लोग एक्टिव ही नहीं हैं। तो नाराज़ होकर भी आप क्या कर लीजिएगा, आपको हम यही कहते हैं पढ़िए, पढ़ने की सख्त आवश्यकता है। और हाँ, क्लास ट्वेल्थ के बायो के जितने भी स्टूडेंट्स हैं मेरे चैनल पे, बायो के लिए मैं सीरियल से उसको आ ही गया हूँ पढ़ाने पे एकदम। वो मेरा अब एक क्या बोलते हैं, एक सपना होता है इंसान का कि भाई आपका कौन सा फेवरेट विषय है। तो मेरा फेवरेट विषय जो था बायो था, जो कि मैं चाहता था कि मैं बायो पढ़ाऊँ, लेकिन जस्ट अपोजिट हो रहा है। जियोलॉजी में मेरा तनिक भी इंटरेस्ट नहीं था आज से दो साल पहले, बट आज जियोलॉजी का चैनल नंबर वन है पूरे झारखंड में, है ना। आप देख लो, कभी भी सर्च करके देख लो, class eleventh geology, twelfth geology, कुछ भी सर्च करके देख लो। इसके बाद मेरा सपना नहीं था कि मेरा सपना था बायो पढ़ाना है, तो बायो का मैं क्या बोलते हैं, लोग पढ़ना ही नहीं चाहते। केमिस्ट्री बताइए, केमिस्ट्री के लिए हम आईएससी तक की केमिस्ट्री पढ़ा रहे हैं, जि, जो जिसमें मेरा इंटरेस्ट नहीं है वही काम हो रहा है, जस्ट अपोजिट। सही बोला गया है, जो सोचते हैं वो करते नहीं है, तो इसीलिए बताया जाता है, मेरा हेडिंग है सोचो मत करके दिखाओ, जो मिल रहा है उसी को करो, ठीक है। तो आई होप that आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगा कि आपको बायो के क्लास भी करना है। अरे भैया नहीं है बायो, पढ़ लो, जीके जीएस में काम करेगा। आईएससी के बाद तो सभी लोग तैयारी करते हैं कंपटीशन लेवल का भी, पढ़ लो पढ़ लो, पढ़ने से कोई ज़्यादा नहीं होता है। चलिए मिलते हैं कल के सात बजे वाले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।